एक क्वेश्चन लिखें, एक बार और काउंटिंग करवा देता हूं आपको। यदि सार्वत्रिक समुच्चय यू बराबर, यदि सार्वत्रिक समुच्चय यू बराबर दिस तथा ए बराबर दिस, तब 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 यू के तब यू के उपसमुच्चयों, तब यू के उपसमुच्चयों बी की संख्या ज्ञात कीजिए, तब यू के उपसमुच्चयों बी की संख्या ज्ञात कीजिए। अरे आपको बोला है यू के आपको उपसमुच्चयों की संख्या ज्ञात करनी है। कोई बच्चा कह सकता है सर यू में अगर 10 एलिमेंट है तो उसके उपसमुच्चय कितने हो गए, 2 की power 10, no doubt about it. But अब मैं क्या कह रहा हूं, यू के उपसमुच्चयों बी की संख्या ज्ञात कीजिए जहां बी इस प्रकार है कि, जहां बी इस प्रकार है कि ए माइनस बी बराबर 135। मैं देखना चाहता हूं आप क्या करते हो। ये मेरी तरफ से आपको क्वेश्चन है, जिसने ये कर लिया वो उसे पता लग गया है कि टोटल SUBSET कितने होते हैं। अगर किसी सेट में एन एलिमेंट है तो मेरी तरफ से वो बच्चा अब क्लियर है कि टोटल SUBSET 2 की पावर एन होते हैं, वरना घर में एक बार दोबारा एनालाइज करें। आखिर a minus B one three five कब आएगा, क्या आपको पता है? अच्छा मुझे बताओ, अगर a में 1 2 3 4 5 6 हो तो b में अगर 135 लाना है दोनों के माइनस को, देखो आंसर तो a में से आता है, इसका मतलब है a में से 2 हटना चाहिए, 4 हटना चाहिए, 6 हटना चाहिए, यानी ये गारंटी है कि b में 2 4 6 पक्का आएगा, ये गारंटी है कि b में 135 नहीं आएगा। क्या इस बात को समझ रहे हो? अगर b में 2 4 6 आ जाए, b में 2 4 6 लिख दूं, किसी भी सेट में स्टूडेंट अगर मैं 2 4 6 लिख देता हूं तो आप समझ लीजिए कि अब a माइनस बी करने पर a के वो एलिमेंट आएंगे जिसमें से 2 हटा दो, 4 हटा दो, 6 हटा दो, और पक्का और पक्का b में 135 नहीं आने वाले, इसकी भी गारंटी है।
बात से एग्री कर रहे हो कि नहीं? अगर तुमने सच में ए माइनस बी की परिभाषा समझ ली है तो ए माइनस बी ऐसा था कि नहीं? चलो मुझे यह बता दो, छोड़ो, पहले मैं सुन तो लूं कि तुम्हें आखिर ए माइनस बी की परिभाषा आई भी है कि नहीं। ए माइनस बी है क्या? चलो आप मुझे ये बताओ पहले, ए माइनस बी क्या है? ए के वो एलिमेंट, ए के वो एलिमेंट जो बी में नहीं है, वन बी में नहीं है, ए में से बी वाले एलिमेंट हटा दो, वन नहीं हटेगा, टू उठाया इसमें नहीं है, टू आ गया, थ्री भाई थ्री हट जा क्योंकि बी में है, बस इसी में से तो आने हैं आंसर, तो आ गया वन टू। अब यहां पर जब आपको बोल दिया ए माइनस बी एक तीन पांच है, अब ए में से क्या माइनस करें कि एक तीन पांच आए, दो चार छह तो माइनस करना पड़ेगा। अगर गलती से आपने वन लिख दिया तो वन भी हट गया, ए में से वन हटा दो, फिर भाई वन कैसे आएगा? तो इसका मतलब है ये पक्की बात है कि बी में दो को रखना पड़ेगा, ये पक्की बात है दो बी में से चार को रखना पड़ेगा, वरना तो ए माइनस बी में चार भी आ जाता। ये पक्की बात है कि बी में किसको, छह को भी रखना पड़ेगा, और ये भी पक्की बात है कि वन थ्री फाइव मत रख देना बी में। तो अब इसके अलावा बच गए एलिमेंट केवल कितने, सात आठ नौ दस। उन चार एलिमेंट में से जो कि सात आठ नौ दस हैं, उन चार में से कोई नहीं उठाया, लीजिए उन चार में से एक एक उठाए। अभी अभी बिल्कुल किसी को डाउट है, ए में से इसको माइनस करके देख लो, आपका वन थ्री फाइव ही आने वाला है, माइनस करके देख लो अगर माइनस की डेफिनेशन सच में पता है तो। उन चार में से एक एक उठाए, दो चार छह को तो आना ही पड़ेगा, अगर दो चार छह नहीं हटाओगे तो वन थ्री फाइव के अलावा आ जाएंगे। उन चार में से एक एक रखा, यही तो कर रहे थे कलम। उन चार में से एक एक रखा, या उन चार में से दो दो रखेंगे, या उन चार में से तीन तीन रखेंगे, या उन चार में से चार चार रखेंगे। सोलह।